Hey guys, welcome back to Power Drag. आज हम लोग बात करने वाले हैं आने वाला जो हमारा फेस्टिव सीज़न है, या फिर कह सकते हैं कि आने वाले 1, 2 या फिर 3 महीने, जैसे कि अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, इन महीनों में काफ़ी सारी गाड़ियों को लॉन्च करा जाने वाला है। कोविड-19 की वजह से काफ़ी सारी गाड़ियों की जो लॉन्च डेट है वो डिले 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 करते करते 2020 फेस्टिव सीज़न तक पोस्टपोन कर दी गई थी। आज मेरे पास एक लिस्ट आई है जिसमें लगभग काफ़ी सारी कार्स हैं, मगर मैं तकरीबन आप लोगों के लिए 6 से 7 गाड़ियों को इस वीडियो में कवर कर रहा हूं और गाड़ियों को किसी और वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं, देखते हैं कौन सी गाड़ियाँ हैं जिसको 2020 फेस्टिव सीजन पे कंफर्म लॉन्च करा जाने वाला है। लॉन्च डेट जैसी मिलेगी वो मैं आप लोगों को इंस्टाग्राम पर दे दूँगा।
आज की लिस्ट की हमारी नंबर फर्स्ट कार है Jeep Compass Night Eagle edition. इस एडिशन के बारे में जीप कंपनी ने 17 जुलाई को ट्वीट करके बताया था कि हम अपना एक नाइट ईगल एडिशन इंट्रोड्यूस करने वाले हैं दिवाली में, जो कि फेस्टिव सीजन तक आ जाएगा। प्राइसिंग इस गाड़ी की तकरीबन 19,58,000 रुपये तक रह सकती है। नाइट ईगल एडिशन में और नॉर्मल जीप कंपास में आपको बहुत सारे डिफरेंस भी देखने के लिए मिलने वाले हैं। जैसे कि इस गाड़ी के ऊपर स्पेशली ब्लैक थीम का ज़्यादा यूज़ करा जाने वाला है, जैसे कि इसकी फ्रंट की ग्रिल हो गई, फॉग लैंप हो गई, या फिर फॉग लैंप के आसपास की हाउसिंग जो रहने वाली है टोटली आपको ब्लैक देखने के लिए मिलेगी। यहाँ तक कि इसके अंदर के जो 18 इंचेस तक के अलॉय व्हील हैं वो भी आप लोगों को ब्लैक कलर के देखने के लिए मिलेंगे। सेफ्टी वाइज गाड़ी के अंदर आप लोगों को all wheel disc brake, front 4 air bags जैसी चीज़ें, ABS, EBD, reverse parking sensor, reverse parking camera standard देखने के लिए मिलेगा आपको इसके बेस वेरिएंट से ही। उसी के साथ आपको कार के इंटीरियर में नाइट ईगल एडिशन में काफ़ी सारी चीज़ों का चेंज देखने के लिए मिलेगा। कार के अंदर न्यू अपॉल्स्ट्री दी जाने वाली है जिसका नाम है टेक्नो अपॉल्स्ट्री, जो कि काफ़ी ज़्यादा कंफर्ट लेवल को इन्हेंस करती है। प्रॉपर लेदर अपॉल्स्ट्री होगी। उसी के साथ इसका जो स्टीयरिंग व्हील रहने वाला है उसके ऊपर आपको ब्लैक के साथ सिल्वर कलर की थोड़ी सी फिनिश भी देखने के लिए मिल जाएगी। कुछ ही टाइम पहले जीप ने अपना एक न्यू वेरिएंट इंट्रोड्यूस करा था जिसका नाम था लॉन्गिट्यूड। उसके अंदर आप लोगों को सारी फीचर्स वगैरह कंफर्ट, कन्वीनियंस नेक्स्ट लेवल के मिलते थे। तो ये लॉन्गिट्यूड वेरिएंट के ऊपर ही बेस्ड रहने वाले सेम इनका डार्क ईगल एडिशन। तो इसके ऊपर आप लोगों को स्पेशली ब्लैक थीम का यूज़ देखने के लिए मिलने वाला है। अगर आप लोग इस गाड़ी के लिए एक्साइटेड है, लेने का मन बना रहे हैं तो बेशक 2020 फेस्टिव सीजन तक ले सकते हैं। लॉन्च डेट आप लोगों को इंस्टाग्राम पर मिल जाएगी जैसी मेरे पास आएगी। तो देखते हैं लिस्ट में हमारी आज की नेक्स्ट कार कौन सी है। Hyundai Venue IMT। आप सभी लोग जानते हैं कि Hyundai अब वेन्यू के अंदर न्यू आपको ट्रांसमिशन ऑफर करने वाला है जिसका नाम है इंटेलिजेंस मैनुअल ट्रांसमिशन। हालांकि IMT आप लोगों को पहले किया सोनेट में देखने के लिए मिलेगी। काफ़ी लोगों का कमेंट भी आता है इस चीज़ को लेके कि IMT हमें वेन्यू में पहले देखने के लिए मिलेगी या फिर सोनेट में। तो गाइज़ आप लोगों को IMT पहले किया की सोनेट में देखने के लिए मिलेगी, उसके बाद Hyundai की वेन्यू में भी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। तो it means यहाँ पे आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि सितंबर या तो फिर अक्टूबर तक इस गाड़ी के अंदर आप लोगों को IMT transmission offer कर देगा Hyundai। अब बात आती है कि आप लोगों को कौन से इंजन के साथ IMT मिलेगी और क्या पावर आउटपुट उसकी रहने वाली है। तो गाइज़ इस गाड़ी में अब आप लोगों को 1.0 लीटर का 3 सिलेंडर टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन मिलेगा जिसमें IMT आएगी। हालांकि पहले जो इंजन आया करता था उसमें 7 स्पीड की DCT आती थी, तो अब आपको इसके सेम टर्बो इंजन के साथ IMT भी देखने के लिए मिल जाएगा, जिसका मतलब होता है इंटेलिजेंस मैनुअल ट्रांसमिशन। इसमें आप लोगों की गाड़ी के अंदर सिर्फ आपका क्लच का जो लीवर होता है वो नहीं होगा, बाकी सारी चीज़ें होंगी। आपको गियर भी मैनुअली डालने पड़ेंगे, आप एक्सेलरेशन कर सकते हैं, ब्रेक दबा सकते हैं, मगर वहाँ पर आप लोगों के पास ऐसा कुछ नहीं होगा कि आपको पहले क्लच दबाना पड़ेगा फिर आपको गियर शिफ्ट करना पड़ेगा।
काफ़ी यूनिक टेक्नोलॉजी और काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल रहने वाली है, स्पेशली लेडीज़ पर्पज़ के हिसाब से, जिनको क्लच छोड़ के एक्सेलरेशन के बीच में कॉम्बिनेशन बनाने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आती थी, वहाँ पे काफ़ी लोगों को ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लग सकती है। स्टार्टिंग प्राइस इस गाड़ी का एक्सपेक्ट करा जा रहा है 8 लाख से थोड़ा सा ही ऊपर हो सकता है, तो मतलब आप एक एक्सपेक्टेशन या फिर एक अजम्पशन लेके चल सकते हैं कि हाँ इस गाड़ी की प्राइसिंग 8 लाख रुपए के आसपास रह सकती है इस वाले वेरिएंट की। सो let's see, अब देखते हैं Hyundai इसका कितना प्राइस लेता है आप लोगों से। और ये काफ़ी ज़्यादा मुझे इंटरेस्टिंग और कूल टेक्नोलॉजी लग रही है। आप लोग बताना क्या ये आप लोगों के हिसाब से इंडिया में सक्सेसफुल रहेगी या फिर नहीं रहेगी। देखते हैं हम आज की लिस्ट की हमारी नेक्स्ट कार कौन सी है। मारुति सुजुकी S cross. इस गाड़ी को मारुति 5 अगस्त 2020 में लॉन्च करने वाला है, तो आज से लगा लो आप लोग 1 या 2 दिन के बाद ही इस गाड़ी को लॉन्च कर दिया जाएगा। जैसे ही गाड़ी लॉन्च होगी तो मैं आप लोगों को बता भी दूंगा। और इसके काफ़ी सारे मेरे पास स्पाई शॉट्स भी आए हैं, मतलब स्पाई शॉट से कहने का मतलब ये है कि इस गाड़ी को डीलर के पास खड़ा हुआ देखा जा चुका है, जिसकी मैंने फोटो आप लोगों के लिए इंस्टाग्राम पर ऑलरेडी मतलब स्टोरी में डाल के छोड़ रखी है। अगर आप लोग इंस्टाग्राम पर देखेंगे तो आपको वहाँ पर मिल जाएगी। तो मैं कोशिश करूँगा जल्दी से जल्दी आप लोगों के लिए इसका मैं रिव्यू कहीं से कवर कर लूँ और देख के पता लगा सके कि जो 2020 ऑटो एक्सपो में गाड़ी दिखाई थी वो और जो अब प्रोडक्शन में मतलब प्रोडक्शन होने के बाद जो बन के शोरूम्स पे आई है वो सेम है या फिर उसके अंदर कुछ आपको डिफरेंस और भी देखने के लिए मिलेंगे। ओवरऑल इस गाड़ी के अंदर आप लोगों को new 1.5 litre naturally aspirated in house developed petrol engine देखने के लिए मिलने वाला है, जो कि 103 bhp की पावर और 138 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करके देता है। 5 स्पीड की मैनुअल प्लस 4 स्पीड की ऑटोमेटिक टॉर्क कन्वर्टर ट्रांसमिशन के साथ गाड़ी आती है। 2 दिन के बाद इसको लॉन्च करा जाने वाला है और जो प्राइस लिस्ट होगी वो मैं जैसे शोरूम पर जाऊँगा वो मैं आप लोगों को वहीं से पता करके आप लोगों के लिए इंस्टाग्राम पे शेयर कर दूंगा। तो मेक श्योर उसके लिए आप लोग इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी गाड़ी के अंदर R 16 inches तक के एलॉय व्हील आएंगे, न्यू स्मार्ट प्ले स्टूडियो देखने के लिए मिलने वाला है। कार में रेन सेंसिंग वाइपर्स आ जाते हैं, ऑल व्हील डिस्क ब्रेक आ जाता है। सेफ्टी वाइज मारुति की है कि काफ़ी ठीक ठाक गाड़ी है, मतलब इसकी जो सेफ्टी है वो डिसेंट इनफ आ जाती है। तो हम आगे बढ़ते हैं आज की लिस्ट में हमारी नेक्स्ट कार की तरफ, मारुति सुजुकी स्विफ्ट फेसलिफ्ट। इस गाड़ी का जो फेसलिफ्ट था वो तो आप लोगों को तकरीबन मैं कह सकता हूँ कि जुलाई तक देखने के लिए मिल जाता अगर ये कोविड-19 नहीं आया होता। तो इसी वजह से इसका जो लॉन्च है या फिर आप लोग कह सकते हैं इसका जो फेसलिफ्ट है वो काफ़ी ज़्यादा आगे को शेड्यूल होता चला जा रहा है, क्योंकि जैसी मारुति का प्लान ये था कि हम डिज़ायर को निकालेंगे, डिज़ायर का फेसलिफ्ट लॉन्च करेंगे, उसके तकरीबन 1-1.5 महीने के बाद इसका जो फेसलिफ्ट है वो भी हम लॉन्च कर देंगे। क्योंकि फेसलिफ्ट में कंपनी को ज़्यादा काम नहीं करना होता है, सिर्फ ग्रिल वगैरह चेंज करनी होती है, बम्पर रीडिज़ाइन करना होता है। जैसे कि आप लोग देख भी सकते हैं इसके अंदर अब आपको न्यू हनीकॉम्ब ग्रिल देखने के लिए मिलेगी फ्रंट में, क्योंकि पहले जो ब्लैक कलर की आती थी वो इतनी कोई अच्छी लगती नहीं थी। अब जिनको लगती थी लगती थी, मगर मेरा ओपिनियन है मेरे को अच्छी नहीं लगती थी। अब वहाँ पे प्रॉपर आपको एक क्रोम फिनिश भी देखने के लिए मिल जाएगी, उसी के साथ हनीकॉम्ब ग्रिल आ जाएगी। इंटीरियर में इसके अंदर थोड़े थोड़े से माइनर से छोटे छोटे से चेंजेस करे जाएंगे, अपॉल्स्ट्री के साथ थोड़ा सा चेंज करा जाएगा। इंजन इसके अंदर नया लगाया जाएगा डिजायर के फेसलिफ्ट वाला, जो कि 90 bhp की पावर प्रोड्यूस करता है।
डुअल जेट पेट्रोल इंजन है वो, तो मतलब पावर वाइज इंजन भी काफ़ी ज़्यादा रिफाइन है। 5 स्पीड की मैनुअल ट्रांसमिशन प्लस 4 स्पीड की ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आती है। न्यू डिज़ाइन के गाड़ी के अंदर एलॉय व्हील लगा दिए गए हैं। रियर की जो टेल लैंप है उनके अंदर शायद थोड़े बहुत छोटे मोटे माइनर चेंजेस करे जा सकते हैं, वो चीज़ें तो लॉन्च होने पर ही पता चलेंगी। इस गाड़ी को जहाँ तक है अक्टूबर के आसपास इंडिया में लॉन्च कर दिया जाने वाला है। तो बेसिकली आप में से काफ़ी सारे लोग स्विफ्ट को भी लेना बहुत पसंद करते हैं, क्योंकि काफ़ी लोगों को ये गाड़ी बेहद पसंद आती भी है, देखने में अच्छी लगती है, रोड पर सोवर लगती है, चलती हुई बुरी नहीं लगती। मगर वहीं पर अगर हम इसकी कंपैरिजन की बात करें ग्रैंड i10 Nios के साथ, तो नियोस इसको काफ़ी चीज़ों में पीछे छोड़ देती है। तो आज के वीडियो में अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट गाड़ी की तरफ। अगर हम कंपैरिजन करने बैठ जाएंगे तो फिर वो वीडियो बहुत ही ज़्यादा हमारा लेंथी हो जाएगा। अगर आपको इन दोनों के ऊपर एक कंपैरिजन वीडियो देखना होगा तो मेक श्योर नीचे आप लोग कमेंट बॉक्स में बता देना, मैं एक कंपैरिजन वीडियो भी आप लोगों के लिए बना दूंगा। तो देखते हैं लिस्ट में हमारी आज की नेक्स्ट कार कौन सी है। Hyundai i20 third generation। ये गाड़ी तो बहुत ही ज़्यादा चर्चों में है, काफ़ी लोग इस गाड़ी को लेने का प्लान भी कर रहे हैं। मगर वहीं पे काफ़ी लोगों का, अगर मैं आप लोगों का ही मैं कमेंट के ऊपर ये बात कर रहा हूँ जो कि आप लोगों का रिस्पॉन्स आया मेरे पुराने i20 वाले वीडियो पे, काफ़ी लोग ये भी कह रहे हैं कि यार गाड़ी अच्छी नहीं लग रही। तो यार देखो वो तो आपकी अपनी चॉइस है। काफ़ी लोग कह रहे हैं कि ये भी i20 की तरह माइलेज नहीं देगी, ऐसा सिर्फ Hyundai claim कर रहा है। तो देखो भाई ये सारी चीज़ें तो हम जब ही क्लियर कर पाएंगे ना जब गाड़ी लॉन्च हो जाएगी, चला के देखेंगे, या फिर 1-1.5 महीना कोई कस्टमर्स को यूज़ करेगा, या फिर जब कस्टमर्स का फीडबैक आएगा, ये बातें तो हम जब ही कर सकते हैं। अभी हम सिर्फ इतना बोल सकते हैं, हाँ अगर आपको गाड़ी पसंद नहीं आ रही तो वो चीज़ आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख सकते हैं, या फिर आप लोग कह सकते हैं गाड़ी के अंदर इस फीचर की कमी है तो वो आप अपना पॉइंट रख सकते हैं। तो बाकी अब जो भी कुछ इस गाड़ी के बारे में रहेगा वो तो जब लॉन्च हो जाएगी, कस्टमर यूज़ करेंगे, फीडबैक आएगा, उसी के बाद मैं आप लोगों को बता पाऊंगा। मगर मेरे एंड से गाड़ी यार बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। फर्स्ट इन सेगमेंट गाड़ी ऐसी होने वाली है कि जो आप लोगों को यार बहुत ही सारे फीचर्स ऑफर करेगी। इतना बड़ा इंफोटेनमेंट स्क्रीन इस सेगमेंट में कोई भी कार ऑफर नहीं करती जितना आपको i20 देने वाली है। उस हिसाब से इसके जो लुक्स हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक है। ऐसे डिज़ाइन भी कोई और कार आप लोगों को ऑफर नहीं करती जैसे i20 offer करती है। मगर वहीं पे काफ़ी लोगों की ये बात भी आ जाती है कि यार i20 के डिज़ाइन नहीं अच्छे लग रहे। तो ये चीज़ मैं आप ही लोगों के ऊपर छोड़ता हूँ कि अगर आप लोगों को नहीं पसंद आती है तो बेशक आप लोग गाड़ी को मत लेना। बाकी इस गाड़ी के अंदर आप लोगों को 3 इंजन देखने के लिए मिल जाएंगे। सितंबर तक की इसकी लॉन्च डेट का थोड़ा थोड़ा पता चल रहा है, कंफर्म लॉन्च डेट तो अभी नहीं पता चल पा रही है। कहा जा रहा है कि सितंबर तक इस गाड़ी को लॉन्च कर दिया जाएगा। प्राइस वाइज तकरीबन 6 लाख रुपए से लेकर 10.5 लाख रुपए तक रह सकती है। 3 इंजन ऑफर करेगी, 1.0 लीटर का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन, 1.2 लीटर का नॉर्मली पेट्रोल इंजन जो नेचुरली एस्पिरेटेड होता है, और 1.5 लीटर का CRDI diesel engine. Transmission गाड़ी के अंदर 5 स्पीड पे आएगी, 6 स्पीड पे आएगी और 7 स्पीड की DCT भी आएगी। और जहाँ तक है कुछ टाइम के बाद, अभी मैं इस चीज़ के लिए श्योर नहीं हूँ, आने वाले तकरीबन 7-8 महीनों के बाद इसमें भी IMT Hyundai आप लोगों को ऑफर कर सकता है, अगर इंडिया में अच्छे तरीके से वो चला और कस्टमर्स को काफ़ी ज़्यादा पसंद आया तो। अब देखते हैं आज की लिस्ट की हमारी नेक्स्ट कार कौन सी है। किया सोनेट, जो गाड़ी आज तक के सब 4 मीटर कॉम्पैक्ट SUV के सेगमेंट में अच्छे खासे प्राइस में आएगी और फर्स्ट इन सेगमेंट और सबसे सॉलिड फीचर्स के साथ लॉन्च करी जाने वाली है।
इस गाड़ी का ग्लोबली डेब्यू 7 अगस्त को है और तकरीबन एक महीना लगता है उसके बाद इंडिया में आने में, या फिर कहीं पे भी जब ग्लोबली डेब्यू होता है तो उसके बाद 1 से 1.5 महीने का टाइम लग जाता है गाड़ी को शोरूम तक पहुंचने में। तो एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आने वाले सितंबर के मिड तक या फिर सितंबर के एंड तक इस गाड़ी को इंडिया में लॉन्च कर दिया जाएगा। जो लोग इस गाड़ी के लिए एक्साइटेड है तो उन लोगों के लिए तो मज़े ही आ जाने वाले हैं। गाड़ी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है देखने में। काफ़ी लोग कह रहे थे कि साइज़ वाइज ये वेन्यू से बड़ी होगी या फिर छोटी होगी, क्योंकि सेम प्लेटफॉर्म कैरी कर रही है। तो देखो भाई, साइज़ वाइज जहाँ तक है वेन्यू तो थोड़ी सी आप लोगों को देखने में बड़ी लग सकती है, पर काफ़ी लोग कहते हैं कि वेन्यू के अंदर स्पेस कम है, वो पीछे से देखने में पतली सी लगती है। पर यार मेरा मानना ऐसा नहीं है भाई, वो देखने में ही डिज़ाइन उसका ऐसा, मगर गाड़ी के अंदर स्पेस अच्छा है। क्योंकि जितनी भी कॉम्पैक्ट SUVs होती हैं, स्पेशली सही मायने में देखा जाए तो इन गाड़ियों के अंदर 4 बंदे बहुत ईजिली राइड कर सकते हैं। कंफर्टेबल राइड जिसको कहते हैं वो 4 बंदों की ही हो पाती है। तो ओवरऑल अगर हम इसके सोनेट के बारे में बात करें तो इसमें आप लोगों को 3 इंजन देखने के लिए मिलेंगे। 1.0 लीटर का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन, 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, 1.5 litre का CRDI engine. ये पहली गाड़ी होगी जिसके अंदर आप लोगों को IMT transmission देखने के लिए मिलेगी, इंटेलिजेंस मैनुअल ट्रांसमिशन। उसी के साथ इसके अंदर एक आप लोगों को CVT का गियर बॉक्स भी आएगा, मैनुअल भी आएगा और 7 स्पीड का DCT भी आएगा। तो देखा जाए तो इस गाड़ी के अंदर आप लोगों को ओवरऑल 4 गियर बॉक्स देखने के लिए मिलने वाले हैं, जो कि कहीं ना कहीं आप लोगों की राइड क्वालिटी में, आपके कंफर्ट कन्वीनियंस में पूरी पूरी हेल्प कर सकेंगे। बाकी इस गाड़ी के अंदर आप लोगों को push start stop, steering mounted control, 10.25 inches तक का infotainment screen, UO connectivity, fully digital instrument console जैसे कुछ फीचर्स देखने के लिए मिल जाएंगे। प्लस गाड़ी के अंदर आप लोगों को स्टार्ट स्टॉप की फैसिलिटी भी मिलेगी। काफ़ी रूमर्स ये भी कह रहे हैं कि इस गाड़ी के अंदर अब आप लोगों को एक सनरूफ भी दी जा सकती है। तो देखते हैं फिर आज की लिस्ट की हमारी नेक्स्ट और लास्ट कार कौन सी है। Tata Altroz petrol variant. Basically Tata की जो अल्ट्रोज आती है उसके अंदर आप लोगों को 1.2 लीटर 3 सिलेंडर रेवट्रॉन पेट्रोल इंजन आता है। बेसिकली जिसको काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि यार ये अंडर पावर है, चलाने में मज़ा नहीं आ रहा, तो टाटा अब आप लोगों को इस गाड़ी के अंदर 2020 फेस्टिव सीजन तक एक न्यू, जिसको कहते हैं एकदम बढ़िया वाला टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन ऑफर करेगा। काफ़ी रूमर से ये भी पता चल रहा है कि वो जो टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन है वो 4 सिलेंडर भी हो सकता है। तो अब let's see, देखते हैं कितने सिलेंडर आएगा कितने नहीं आएगा। बाकी या फिर अगर टाटा ने जल्दीबाजी करी या फिर कस्टमर्स की रिक्वायरमेंट जल्दी आई तो हो सकता है कि 3 सिलेंडर जो आपका पेट्रोल इंजन है उसी को टर्बोचार्ज के साथ बनाया जाए। पावर फिगर्स की बात करी जाए तो काफ़ी रूमर से पता चला है 100 bhp से लेकर 110 bhp के बीच में इसकी पावर भी रह सकती है। बाकी गाड़ी के अंदर आप लोगों को कोई चेंज देखने के लिए नहीं मिलेगा। थोड़े बहुत रूमर से ये भी पता चल रहा है कि इसके अंदर 7 स्पीड की DCT भी आ सकती है, जिसके लिए मेरे को इतना नहीं लग रहा कि टाटा आपको DCT भी ऑफर करेगा, क्योंकि अगर ऐसा कुछ होता तो मतलब कि एक्सपेक्ट करा जा सकता कि था कि DCT आएगा, मगर लग नहीं रहा कि इस गाड़ी के अंदर मुझे DCT आएगा। जहाँ तक है 6 स्पीड की ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दी जा सकती है, और अगर DCT आ जाए तो भाई वेल एंड गुड है, क्योंकि इनकी हैरियर में भी DCT नहीं आता ना, तो इस वजह से थोड़े थोड़े से चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम लग रहे हैं। अब let's see अगर आ जाता है फर्स्ट इन सेगमेंट कुछ टाटा ऐसा कर दिखाता है तो भाई वाजिब है। तो बाकी यार आज की वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो पसंद आया तो guys don't forget to like, share and subscribe and also press bell icon. तब तक के लिए बाय बाय।